आज की चर्चा का वीशे है पन्य विनिम्य केंदरों का प्रिच्चे इस चर्चा में आप पन्य विनिम्य केंदर क्या है उनके कितने परकार है वियत्पन किसे कहते है ये कितने परकार के होते है और यह जोखिम परबंद के लिए कैसे परियोग होते है इसके बारे में जानेंगे सबसे पहले वियत्पनों का प्रिच्च है वियत्पन एक ऐसा उत्पाद है जिसका मुल्य एक समिधात्मक तरीके से एक से अधिक रेखाकित व्यूत्पनों अत्वा परिश्मपत्यों के मुल्या पर अधारित किया जाता है उधान के लिए मैं एक कागच को परदर्शित करता हूँ जिसका मुल्या इस बात पर निर्पर करता है जो एक हजार डॉलर को परदर्शित करता है तो इसे व्यूत्पन कहेंगे इसका मुल्य एक हजार डॉलर की किम्मत पर निर्फर करता है यह कागज किसी परिशंपत्ती को, किसी फोरेक्स एक्सचेंज को, किसी कॉमडिटी को परदसित कर सकता है, इसे व्योत्पन कहेंगे व्योत्पन का अपना कोई मुल्य नहीं होता, यह किस वस्तों को, किस संपत्ती को परदसित करता है, उसके मुल्या पर निर्भर करता है वित्य परिस्व्रित्यों का क्रय विक्रय होता है और पन्य वित्पन बजारों में पन्यों का ख्रीद या बेच होती है जैसे कोई धातु हो सकती है कोई क्रिश उत्पाद हो सकता है या अन्य कोई उत्पाद हो सकता है जैसे विदेशी मुद्रा उनका क्रय और विक्रय होता ह हैं अब विध्रपन के कितने प्रकार आइं मुख्य प्रकार हैं भावी उत्पन विकल्प वारंट और स्वेपस भावी इस के अंतरगत इस विध्रपन के अंतरगत आज के दिन हम क्रे विक्रे का एक समिधा त्यार करते हैं जो भविस्य में जिसका मुल्य निर्धान किया जाएगा और उसके जो अंतर का या तो उसका सुपुर्दगी की जाएगी समान की या उसके अंतर की जो पेमेंट है उसको लिया या दिया जाता है उसे भावी वियुत्पन कहते हैं यह दो तरह के होते हैं यह एक होता है फ पृइवेट रूप्से दो क्रेता और विक्रेता के बीच में है एक अग्रिम सविदा, जो एक बजार्दुवारा विन्यमित नियमो के अंसार किया जाता है, उसे आप अग्रिम सविदा कहते हैं, दूसरा वियुथपन है विकल्प, विकल्प दो प्रकार के होते हैं, इसके स्पोज 지역 स्पोज उधान के तोर पर एक किसान अपनी कपास बेचना चाथा है उसको यह अदिकार ही वह इस केमत पर कभी बी एक निश्ची समय तक सकता है इसे रहें दो परकार का होता है एक कृश और एक पूर्ट्स के अंदर करेता को विकल्प के करेता को किसी संपत्ति को किसी पन्या को किसी विदेशी मुद्रा को एक निर्धारित के मतपर एक निर्धारित समय तक खरिदने का अधिकार होता है और पूर्ट्स के अंदर एक विकल्प के करेता को उस संपत्ति को या उस मुद्र को या किसी कॉमडिटी को बेचने का अधिकार होता है वारंट विकल्प समयने तक कम अवधी के होते हैं जो एक वर्स या उससे ज्यादा अवधी के विकल्प होते हैं उन्हें वारंट्स का आ जाता है स्वेप्स इसके अंतरगत दो संपत्यों के लगद परवहा को आपस में विन्मे किया जाता है और ये पूरी तरह से प्राइवेट होता है इसको स्वेप्स कहते हैं वेपार के लिए उपलब्द उपकरन हैजिंग पुर्वानुमान और विवाचन के लिए अनेक उन प्रयोगों के कान व्यूत्पन निरंतर लोग प्रिय हो गए हैं तीन परकार के व्यूत्पन समिधा होती हैं अगरवती समिधा भावी समिधा और विकल्प व्यवसाई अत्मान में कोई करय विक्रय का सोधा होता है और भविश्य के अंदर उसका लेंदेन यानि उसका भुगतान और समान की स्पुर्द्गी होती है उसे अगरवती समिधा कहते हैं जैसे को भुगता को केहूं की हर महिने जरूरत होती है वो अगरवती समिधा करके ये विक्रेता से कर लेता है कि मेरे को फरवरी में इतना गहूं चाहिए मार्च में अंदर इतना चाहिए दिसंबर कर इतना चाहिए और इसे अगरवति स्विधा कहेंगे और भविषय में गयों की स्पूर्दगी हो जाएगी और जो करेटा है गयों का वह उसका भूकतान कर देगा भावी सुमिधा ये अग्रुथी स्विधा से अलग है अग्रुथी सिम्धा एक तरह से प्राइवेट कॉंट्रेक्ट है क्रेटा और विक्रेटा के बीच में 22 विंता के अंतर विन्मेक इंद्रों का एक भूमिका होती है और ये पूरी इतरह से स्टेंडराइज होते हैं माने कृत होते हैं विकल्प website, विकल्प का अर्थ है कि करेता को किसी वस्तू को एक निश्चित समय पर, एक निश्चित केमत पर खरिदने का अधिकार या बेचने का अधिकार होता है, इसके अंदर दायत्म नहीं होता, उसको विकल्प website कहते हैं, यह दो परकार के होते हैं, कोल्स के अंदर करेता को एक निश्चित वस्तू या पन्या का खरिदने का अधिकार होता है जो एक निश्चित समय के अंदर और निश्चित कीमत पर ये अधिकार दिया जाता है पूर्स के अंदर करेता को उस समान को एक निश्चित अवदी तक एक निश्चित कमत पर बेच अधिकार होता है भावी सब्दावली स्थल मुल्य यह वह मुल्य है जो स्थान बजार में परचलित है और जिस पर वस्तूओं का करया और विक्रया होता है भावी मुल्य यह वह मुल्य है जिस का जिस पर वस्तूओं अन्य वस्तूओं को भावी बजार में खरिदा और बेच सवीदा चक्र है जिसक लिए सोधा विषया बजार मैं किया गया है! समापति तारिक यह सवीदा की מतारिक होती है! जिदिन दिन सोधों का निप्टान किया जाता है! Planning वित्रनिकाई यह मातरा है जो भावी बजार में खृद्दा और बेच्चा जाता है जैसे कि सोना एक किलोग्राम खृद्दा या बेच्चा जाता है जिसे वित्रनिकाई कहते हैं आधार आधार का मतलब है कि जो भावी मुल्य है और स्थल मुल्य है उसके अंतर को आधार कहत गाते है समान्यता यह होता है या वह स्थल मुले से ज़्यादा होता है कर आदें जयर्धؑ इसजय को इसले है इन ऑज ऑस्टुर करना पड़ेगा उस पर बियाज देना पड़ेगा जब हम भुईश्य में उसको खरीते हैं तो इन कोस्टों को हम जोड़ लेते हैं जिसे कोस्ट ओफ कैरी कहते हैं प्रारंबिक गुजाइश जब भी कोई क्रेता और विक्रेता भावी बजार में सोधा करता है उसको सोधा करने से पहले कुछ गुजाइश जिसको माजिन कहते हैं जम्हा करवाना होता है उसके बाद ही उसका सोधा वैद होता है बजार से बजार जैसा कि हम जानते हैं कि बजार में किमते हर दिन बदलती रहते हैं तो आज जो सोदा हुआ स्याम तक उसके कान जो बजार के कान उस मुल्ले में परवर्तन हुआ उसको हम समायुजित कहते हैं और उसके बराबर क्रेता या विक्रेता को अगले दिन गुंजायस देनी होता है इसलिए इसको बजार से बजार कहते हैं अनुरक्षन गुझायस यह वो गुझायस है जो प्रारंबिक गुझायस के अत्रित क्रेता या विक्रेता जमा करता है क्योंकि कई बार लोस के कान यहानी के कान प्रारंबिक गुझायस कम हो जाती है इसलिए अनुरक्षन गुझायस का प्रियोग करते हैं लगू एम दिर्ग स्थिती लगू स्थिती के अंदर कोई भी आदमी उस माल को बेचता है किसी वस्तू या पन्य को बेचता है यह उमीद करके कि भविशय में किम्ते कम होगी और दिर्ग स्थिती के अंतरगत कोई वैपारी समान खरीटता है यह मानते होए कि भविशय में व पन्या में भावी विवशाय को संख्थित कर रहा है इसके निभन चर्ण निमलिक्त हैं पन्या केंद्रों की सरंचना विन्मे केंद्रों की सदेस्यता इसमें दो तरह के सदेस्या होते हैं वैपार सहह निप्तान सदेस्या और पेसेवर निप्तान सदेस्या भावी बजार में प्रत्योगी हैजर्स स्टोरिये और विवाचक हैजर्स है जो अपनी स्थिती को सुरक्षित रखना चाहते हैं स्टोरिये जो किम्तों में उतार चढ़ाव का लाब उठाना चाहते हैं और विवाचक जो विभिन बजारों में किम्तों में अंतर हैं उसका फैदा उठाना चाह लेंदेन, विनमे के अंदर लेंदेन में तीन अव्य होते हैं, वेपार होता है, समासाउधन होता है और निप्टान होता है, वेपार के अंदर हर एक घराक का कोड होता है, जिस कोड के माध्यम से वो टर्मिनल पर जाकर अपना कोड फिल अप करता है और वेपार कर सकता है, हर उसको सोदा करने से पहले उसको प्रारंबिक रासी जमा कराना होता है यह वस्तू से वस्तू पर निर्भर करती है जिन वस्तू में ज्यादा उतार चड़ा होता है समान्य तो वहां प्रारंबिक मार्जिन की रासी ज्यादा होती है जिन वस्तू में कम उतार चड़ा होता है व जब आप सोदा करो गए आप margin की रासी जमा कर दी आपका जो आदेश ऑड़र है वो आपके Central Terminal में चला जाता है Central Terminal में देश के विभिन भागों से साइड का सोदा आता है यदि सोदा मैच fetching हो जाती है मिल जाता है तो आपका सक्रिय हो जाता है और यदि नहीं मिलता तो वो सोधा निस्क्रिय हो जाता है यह विविन परकार से होता है जैसे आप आदेश देते हो एक दिन के लिए वैद है या अभी अभी वैद है या कुछ टाइम तक वैद है उसके अनुसार आप आदेश दे सकते हो समासोधन इसके अंतरगत जो आपका विन्मे के ये किस समान का कितना आउस्टेंडिंग है इसको समापसूधन कहते हैं ये आपके जो विद्वन με के है तो आपको कि उसकी भुख्तान के जाता है और उसकी आपकी सफिर्धह मिल जाती है और यक्षित कि समां के की विक्रेता हो आप आपको उसकी रासी मिल जाएगी और आपको शमान उसको देना है यह आपका अंधिम我也 । जो विविन्नधमे के इंदर से इनमे वीविन परकार के प्रथिभागी होते हैं जैसे आपके हैजल से आदेश ले लिया तो वो यह कर सकता है कि जितना उसमें जेवरात का आदेश लिया है उतना ही सोना वो भावी बजार में बेचते यदि किमतें कम होती है सोने की उसको जो आदेश लिया उस पे नुक्सान होगा और जो भविश्य में उसने बेचा है उसमें फैदा होगा उसक का जो नुक्षान और फाइदा है वो बराबर हो जाता है तो जो मेन चीज तो उसी तरह से जैसे जैसे वो का पास लेता जाता है उतनी ही संख्या में वो बीज बेचता जाता है तो इस तरह वो प्रतिभागी हैं और कुछ स्टोरिये होते हैं जिनका केवल किमतों में उतार चडहाव का से फाइदा उठाना होता है वो इसलिए करते हैं विनमेक इंदरों के अंदर काम क्योंकि इसके अंतरगत जो रासी चाहिए वो कम चाहिए क्योंकि एक के गुंजायस रासी देनी होती है पूरी रासी नहीं देनी होती इसी तरह जो आर्बिट्रेजर्स हैं वो विनमेक इंदरों के अंदर काम करते हैं क्योंकि विभिन बजार लग के व्योत्पुनों का करय विक्रय होता है तो कोई भी जो व्योत्पुन है वो एक ऐसा परपत्तर है जो किसी संपत्ति को किसी मुद्रा को या किसी अन्य धातु को परदर्शित करता है इसका अपना कोई मुल्य नहीं होता ये निर्भर करता है कि उस वस्तु का उस या उस मुद्रा का क्या मुल्य है इसका जैसे जैसे क्रिशी के अंदर या वैपार के अंदर जोखिम बढ़ते जा रहे हैं उन जोखिमों को करने के लिए विविवन परकार के होते हैं जैसे आपका भावी, विकल्प, वारंट और स्वाप्स होते हैं विल्मे के इंदरों के अंदर विविन सब्दावली का परियोग किया जाता है स्थन भुल्य, भावी मुल्य, मार्जिन्ज, समापित तारिक, वित्र निकाई, आधार, कोस्ट ओफ कैरी, प्रार्मडिक गुंजायस, बजार से बजार, अनुरक्षन गुंजायस और लगवन दिर्द स्थिति यह एक विविनमे के अंदर किसी दवारा संक्ठित एसुशिन दवारा के जा सकते हैं, या किसी गैर विनियम मित भी हो सकते हैं, जो एक बहुत जोकिम होते हैं, क्योंकि इनके अंदर किसी संस्था के नियम और उपनियम नहीं होते इसमें विविन परकार के प्रतिय भ्यागी होते हैं, जैसे आपके स्टोरी हैं, हैजस हैं और आपके विवाचक हैं, भारत में जो विन्मे केंदर है वो निमलिकत हैं NCDX, MCX और MSE, थैंक यू, धन्यवाद. इसमें दोस्तोर चाहने के स阅वाने, हैं के विवाचक हैं, भारत में संसे आपके प्ल्क Ayos, में निमल्दा devrait भारते हैं, जैसे भնहार की अनीवाद. झाल झाल